कलेक्टर प्रिध्वापाल के नित्रत्व में जिले में शांधि पूर्वक मतदान हुआ संपन, दिव्यांगों, महिलाओं तथा नए मतदाताओं ने उत्साह से किया मतदान आप देख रहे हैं बुलेट रिपोर्टर खबर मध्ध प्रदेश की रिवा से रिवा तथा मौगन जिले के आठ विधान सबाक्षेत्रों में प्रातह साथ बजे कड़ी सुरक्षा के बीच मतदान आरंभ हुआ मतदान शुरू होती ही कई मतदान केंद्रों में मतदाताओं की लंबी-लंबी कतारे देखे गई उत्सब के माहौल में बुजुरकों, दिव्यांगों, महिलाओं तथा पहली बार मतदाता बने युवाओं ने उत्साह के साथ मतदान किया जिले में सेकणों मतदान केंद्रों को आकर्शक ढंग से साज सज्जा करके पिंक बूथ तथा आदर्श मतदान केंद्र बनाया गया था मतदान को लेकर मतदाताओं में जबर्दस्त उत्साह देखनों को मिला, शाम तक जिले में लगभग 68% मतदान हो चुका था जिले में सभी मतदान केंद्रों में शांति पूर्वक मतदान संपन हुआ, कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी, प्रतिभापाल तथा पुलीस अधिक्षक विवेक सिंग शांति पूर्वक मतदान कराने को लेकर लगातार प्रयासरत रहे जिले भर में ब्रहमण और संबंधित अधिकारियों को समय समय पर उचित दिशा निर्देश देते रहे जिसके चलते शांति पूर्वक मतदान संपन हुआ मतदान के दोरान भारत तिबबत सीमा पुलीस अर्दसैनिक बलों की 19 कंपनिया जिले भर में तैनात रही इनके अलावा नगर सेना के 1600 जमान, जिला पुलीस बल के 1200 से अधिक जवान तथा बिशेश पुलीस अधिकारी के रूप में बन विभाग के कर्मचारी, आंगन बाड़ी कारिकरता तथा कोटवार तैनात रहे मतदान के बाद सभी इवियम को इंजिनरिंग कॉलेज में बनाये गए स्ट्रॉंग रूम में रखा जाएगा जहां CCTV के साथ कड़े सुरक्षा के इंतजाम किये गए हैं आईए आपको सुनाते हैं रिवा कलेक्टर प्रतिवापाल ने इस संबंद में मीडिया को क्या जान कारी दी बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट रिवा है सभी 2014 मद्दान के इंदरों पर शांतिपूर मद्दान हुआ उट्साहा के साथ में जो वोटर्स थे उन्होंने भाग लिया और मद्दान के इंदरों के विजिट के तौरां हम लोगों ने देखा कि हर आयू वर्क के लोगों ने बढ़ चड़कर हिस्सा लिया नए वोटर्स इस बार जो अपनी वोटर्स थी उनमें महिला वोटर्स के नाम बहुत प्रात्मिक्ता से जोड़े गए थे उन्होंने बहुत उत्सा से भाग लिया तो सभी जगे शांतिपूर्वक क पानों ने विवस्था के साथ पूरा मद्दान संपन कराया गया है अभी आज हुकि अपने सभी मद्दान दल अपनी सामगवी सहीद वापस आएंगे राद तक और फिर जो पोल्ड इवीम है उनको यहां इंजिनिरिनिंग कॉलेज में ही सेंट्राइस तरीके से सभी के पिर जो अपनी काउंटिंग की तैयारी है प्राजेक्शन और बाकी तैयारियां वो आगे शुरू हैं इस बार अच्छा उत्सा हम लों को देखने को मिला है कुछ विधान सवाएं कुछ ऐसे पॉलिंग स्टेशन जिनमें पिछली बार वोटिंग पर्सेंटेज कम रहा था है वहां स्वीप की अच्छी अक्टिविटीज की गई जैसे की मद्दाताओं को जोडा गया उनको मद्दान के विशे में अपकत कराया गया क्या महत्व है कैसे वोट देना है तो उसकी वज़े से इस बार रीवा में बहतर मद्दाताओं का जो वोटिंग परसेंटेज जो अपनी पोलिंग मशीनों पोलिंग बूट से जो मशीने पोल्ड एवियम सा रही है उनके लिए आठ हर एक विधान सभा का एक स्टॉंग रूम यहीं इंजिनिरिंग कॉलिज में बनाया गया है अपने जो स्टॉंग रूम हैं वो सभी में CCTV लगे हुए हैं इसके अलाव सब्सक्राइब रहे इसके अतरिक्त सभी जो कैंडिडेट्स हैं उनको इस सूचना भी दी गई है यदि वो भी यहां करके अब लोकन करना चाहते हैं जो स्टॉंग रूम बने हैं तो वो सभी भी राइटिंग में सब को सूचना दी गई है सभी आमंत्रित हैं और कि सुश्प्रेट्व रवक्षा जमाई गई हैं तकि किसी भी रतार का कोई संक्राइब किसी के मन में ना रहे हैं अभी सभी मदानकेंद्रों में अपने ikiओ ती मैंfed बनानकेंद्रों में उद द्संस भी के संपर्क में हैं तो अपनी टीम्स आना शुरू हो जाएंगी बहुत जल्दी और लगवग हम लोगा पेक्षा करना है कि बारा से दो बजे बीच में अपनी सभी टीम्स बापस यहां आ जाएंगी और सामगरी का मिलान करा के कुछ सामगरी जो बहुत महतफून होती है उन सा प्राइब करना आप जो